दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से। जी हाँ दोस्तों, आज के टाइम में खिलाड़ी यानी अक्षय कुमार का नाम किसी भी परिचय का मोहताज नहीं है। कहते हैं जीत और हार आपकी सोच पर निर्भर करती है, मान लो तो हार होगी और ठान लो तो जीत होगी। पहले वेटर और फिर एक मॉडल के बाद एक्टिंग में अपना हाथ आजमाने वाले अक्षय कुमार को इंडस्ट्री में तकरीबन 27 साल से भी ज़्यादा का वक्त बीत गया है। कभी कॉमेडी तो कभी अपने एक्शन से अक्षय दर्शकों का मनोरंजन करते आ रहे हैं। और आज हम आपको इस वीडियो में अक्षय कुमार से जुड़ी कुछ खास बातें बताने वाले हैं, तो आप बने रहिएगा इस वीडियो के साथ। आज अपने किरदारों के चलते भले ही अक्षय दर्शकों के दिलों पर राज करते हैं, लेकिन अपने करियर में उन्होंने कई उतार चढ़ावों का सामना किया है। एक दौर तो ऐसा था कि बॉक्स ऑफिस पर अक्षय कुमार की एक या दो नहीं बल्कि एक के बाद एक ग्यारह फिल्में फ्लॉप हुई थी। और आपको ये जानकर बेहद हैरानी होगी कि बॉलीवुड के इस खिलाड़ी का असली नाम अक्षय कुमार नहीं बल्कि राजीव हरिओम भाटिया है। अक्षय को खाना बनाने का बेहद शौक रहा है। एक्टिंग और मॉडलिंग की दुनिया में आने से पहले अक्षय बैंकॉक में वेटर का काम किया करते थे। बैंकॉक में अक्षय अपने साथ श्रीदेवी और जैकी चैन के पोस्टर हमेशा अपने पास रखते थे और फिल्मों में आने के बाद अक्षय ने इन सभी के साथ काम किया। बॉलीवुड के स्टंटमैन कहे जाने वाले अक्षय मार्शल आर्ट भी जानते हैं। यहाँ तक कि नेशनल जियोग्राफिक चैनल ने मार्शल आर्ट पर seven deadly arts of Akshay Kumar नाम की एक डॉक्यूमेंट्री भी बनाई थी, जिसके होस्ट अक्षय कुमार ही थे। अक्षय कुमार ने मशहूर फोटोग्राफर जयेश सेठ के लाइट बॉय के तौर पर भी काम किया है। दरअसल जयेश ने पहली बार अक्षय कुमार का फोटोशूट किया था। शानदार एक्टिंग के लिए अक्षय को दो फिल्म फेयर अवार्ड भी मिल चुके हैं। उन्हें अजनबी फिल्म के लिए बेस्ट विलन तो गरम मसाला फिल्म के लिए बेस्ट कॉमेडियन का अवार्ड मिल चुका है। फिल्म रुस्तम के लिए उन्हें नेशनल अवार्ड भी मिला है। अक्षय कुमार का नाम खिलाड़ी ऐसे नहीं पड़ा है, इसके पीछे किसी एक फिल्म का हाथ नहीं बल्कि उनकी आठ फिल्मों के नाम में खिलाड़ी शब्द है। और ये फिल्में हैं खिलाड़ी, मैं खिलाड़ी तू अनाड़ी, सबसे बड़ा खिलाड़ी और खिलाड़ियों का खिलाड़ी, इंटरनेशनल खिलाड़ी, मिस्टर एंड मिसेस खिलाड़ी और खिलाड़ी 420 और खिलाड़ी 786। स्टंट के मास्टर कहे जाने वाले इस एक्टर की आंखें फिल्म की शूटिंग के दौरान खतरनाक शार्क मछली से भी दो दो हाथ कर चुकी हैं। दिल्ली के चांदनी चौक में पले बड़े अक्षय कुमार बचपन में मस्ती में घड़ियां चुराया करते थे। बहु, बहुत कम लोगों को पता है कि अक्षय उन्नीस सौ सतासी में आई महेश भट्ट की फिल्म आज में भी नज़र आ चुके हैं। इस फिल्म में अक्षय का एक कराटे का एक छोटा सा रोल था। अक्षय अपनी फिल्मों में ज़्यादा मेकअप नहीं करते हैं, उन्हें लगता है कि मेकअप करने से वो जवान नज़र नहीं आएंगे।
और फिल्म खिलाड़ियों का खिलाड़ी के दौरान अक्षय कुमार की पीठ में इतनी ज़ोर ख़तरनाक चोट लगी थी कि उनका कंधा टूट टूटते टूटते बचा था। दरअसल फिल्म के एक सीन में अंडरटेकर से फाइट का सीन था वो, और उन्हें उन्हें इस फिल्म में अंडरटेकर को उठाना था, जिसकी वजह से उनके कंधे में बहुत ही भयंकर चोट लगी थी। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। आप हमें कमेंट में ये ज़रूर बताइएगा कि आपको अक्षय कुमार की सबसे ज़्यादा फिल्म कौन सी पसंद है। Thank you.